कई सारे बच्चों कमेंट आते हैं, सर आठ दस बार इंटरव्यू दे चुका हूँ, सिलेक्शन नहीं हो रहा है। तो जब भी ऐसी कोई स्थिति होती है तो हमें ये एनालाइज करना जरूरी है कि कहाँ पर कमी रह रही है। जब आपको इंटरव्यू के लिए कॉल आ रहे हैं, Chemistry jobs के लिए जब भी हम इंटरव्यू देने जाते हैं तो कैसे हम अच्छे से अच्छे तरीके से प्रिपरेशन करें और अपने सिलेक्शन को पक्का करें, आज के इस वीडियो में हम यही डिस्कस करने वाले हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं Ankit Jain and I welcome all of you to my YouTube channel. ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो कि कई सारे व्यूअर्स लगातार मुझे पूछते हैं और एज ए फ्रेशर हमारे मन में ये डाउट होता भी है, क्योंकि हम अपनी फर्स्ट जॉब के लिए इंटरव्यू जब भी देने जाते हैं तो हमेशा हमारे को ये लगता है कि कैसे भी करके हमारा सिलेक्शन हो जाए। तो उसके लिए सबसे ज़रूरी चीज़ होती है कि आपकी इंटरव्यू के लिए प्रिपरेशन अच्छी होनी चाहिए। तो क्वेश्चन यही होता है कि कैसे हम ये तय करें कि इंटरव्यू के लिए हमारी प्रिपरेशन अच्छी है। देखिए, जब भी आप BSc Chemistry या MSc Chemistry करने के बाद इंटरव्यू देने के लिए जाते हैं तो सबसे पहली बात जो कि आपको हमेशा ध्यान में रखना है कि किस कंपनी में आप इंटरव्यू देने जा रहे हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है वो वही होती है, जिस कंपनी में आप इंटरव्यू देने जा रहे हैं, जिस प्रोफाइल के लिए इंटरव्यू देने जा रहे हैं, उससे रिलेटेड जितने भी टॉपिक हैं जो कि आपने अपने करिकुलम में पढ़े हैं, वो बेसिक कंसेप्ट आपके क्लियर होना चाहिए। इसको हम एक एग्जांपल से समझते हैं। देखिए, मैं एक एमएससी ऑर्गेनिक Chemistry में मैंने किया है और मैं अगर जाता हूं एक ऐसी कंपनी में इंटरव्यू देने के लिए जहां पर कि मेरा जो प्रोफाइल है वो है सिंथेटिक ऑर्गेनिक केमिस्ट, आपको रिसर्च एंड डेवलपमेंट में काम करना है एज ए ऑर्गेनिक केमिस्ट, तो मैं क्या प्रिपेयर करके जाऊंगा? अगर मैं इनऑर्गेनिक Chemistry प्रिपेयर करके जाऊंगा तो क्या मेरा सिलेक्शन होगा? बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि आपसे वहां पर जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे वो होंगे ऑर्गेनिक Chemistry से रिलेटेड, क्योंकि बेसिकली आपको आगे जाकर वही वर्क करना है। तो उस ऑर्गेनिक सिंथेसिस जो Chemistry होती है उससे रिलेटेड जो भी बेसिक होते हैं कंसेप्ट, वो आपसे इंटरव्यू में पूछे जाने के चांसेस होते हैं। देखिए, इंटरव्यूअर क्या पूछेगा ये तो कोई नहीं बता सकता, क्योंकि इंटरव्यू में क्या पूछा जाएगा ये कहीं पर भी ऐसा नहीं है कि आपका सिलेबस जैसे होता है फिक्स होता है, लेकिन इंटरव्यू में क्या पूछा जाएगा वो फिक्स नहीं होता है। लेकिन हम इसे प्रिडिक्ट जरूर कर सकते हैं, डिपेंड्स अपॉन that कि हमारी क्या प्रोफाइल है जिसके लिए हम इंटरव्यू देने जा रहे हैं। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। इसका एक और एग्जाम्पल लेते हैं। सपोज आप अगर एक आर एन डी में इंटरव्यू देने जा रहे हैं जो कि एनालिटिकल से रिलेटेड आर एन डी है, वहां पर आपको G C M S, H P L C, L C M S, इन सब पर काम करना होगा। तो आप अगर इस प्रोफाइल के लिए इंटरव्यू देने जा रहे हैं तो आप क्या पढ़ेंगे? आपको पढ़ना होगा एनालिटिकल Chemistry से रिलेटेड जितने भी बेसिक कंसेप्ट हैं, जितने भी टूल्स हैं, जितनी भी टेक्निक्स हैं, ये सब आपको पता होनी चाहिए। अब इस केस में वहां पर आपसे इंटरव्यूअर ये नहीं पूछेगा कि आप मुझे सैंडमायर रिएक्शन बताइए या आप मुझे सुजुकी कपलिंग बताइए। वो आपसे पूछेगा एलसीएमएस का बेसिक प्रिंसिपल क्या है, वो आपसे पूछेगा एनएमआर का बेसिक प्रिंसिपल क्या है, ये सब क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। तो ये सबसे जो पहली और इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि क्या होता है कि जब हम इंटरव्यू देने जाते हैं तो हमारे सामने होता है बहुत सारा सिलेबस कि क्या पढ़ें क्या ना पढ़ें, तो ये मैंने आपको बता दिया कि आपको कैसे वो टॉपिक सेलेक्ट करने हैं जो कि आपसे इंटरव्यू में पूछे जा सकते हैं। एज ए फ्रेशर जब भी हम कहीं पर इंटरव्यू देने जाते हैं तो हमसे ज़्यादा प्रैक्टिकल क्वेश्चंस नहीं पूछे जाएंगे कि ये वर्क कैसे होता है, ये वर्क कैसे होता है, क्योंकि इंटरव्यूअर को भी पता है आप जस्ट कॉलेज से पास आउट हैं, आपको ये नहीं पता है कि इंडस्ट्री में काम कैसे होता है, लेकिन आपने अभी-अभी पूरा थ्योरेटिकल और प्रैक्टिकल Chemistry पढ़ा है एमएससी में या बीएससी में, तो आपसे उन्हीं के आसपास के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। ये एक बात आपको हमेशा ध्यान में रखनी है। अब बहुत सारे बच्चों के मन में ये डाउट होगा कि सर हमें कैसे पता चलेगा कि हम किस प्रोफाइल के लिए शॉर्टलिस्टेड हुए हैं, किस प्रोफाइल के लिए हम इंटरव्यू देने जा रहे हैं। तो देखिए, जब भी कंपनी आपको इंटरव्यू के लिए कॉल लेटर भेजती है तो उसमें वहाँ पर डेजिग्नेशन मेंशन्ड होती है, जैसे कि trainee research associate R and D synthetic chemistry. तो इसका मतलब होगा कि आप सिंथेटिक आर एन डी में इंटरव्यू देने जा रहे हैं। और आपको अगर मान लो प्रोफाइल के लिए जो शॉर्टलिस्ट किया जाता है वो है आर एन डी, अगर कोई वाटर टेस्टिंग लेबोरेटरी है उसमें आपको एज ए केमिस्ट के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया है, तो that means आपका जो प्रोफाइल होगा वो वाटर टेस्टिंग के रिलेटेड होगा। ऐसे डिफरेंट डिफरेंट जो जॉब रोल्स होते हैं उनका डेजिग्नेशन होता है, वहाँ पर कौन से डिपार्टमेंट में आपको काम करना है ये सब मेंशन होता है। अगर आपको ये नहीं पता है, आपके इंटरव्यू के लिए आपको जो कॉल लेटर आया है उसमें ये मेंशन नहीं है, तो ये आपको मालूम करना है कि मुझे किस प्रोफाइल के लिए शॉर्टलिस्ट किया जा रहा है। आप कंपनी के एचआर से अगर आपको डायरेक्टली ईमेल आया है तो आप कंपनी के एचआर को पूछिए कि मुझे किस प्रोफाइल के लिए, किस डिपार्टमेंट के लिए, किस डिवीजन के लिए सेलेक्ट किया गया है। तो इससे क्या होगा कि आपको ये क्लैरिटी होगी कि मुझे कौन-कौन से टॉपिक हैं जिस पर ज़्यादा फोकस करना है और उन्हें क्लियर करना है। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट को तो हमने समझ लिया कि आपको क्या-क्या टॉपिक्स हैं जो कि पढ़ के जाने हैं और उन्हें अच्छे से आपको कवर करना है। अब दूसरा जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पहलू होता है जब भी आप किसी इंटरव्यू में जाते हैं, जिस कंपनी के लिए आपको इंटरव्यू के लिए शॉर्टलिस्ट किया है उस कंपनी के बारे में थोड़ी सी आप डिटेलिंग कीजिए, थोड़ा पता कीजिए कंपनी किस प्रोडक्ट से रिलेटेड है, क्या प्रोडक्ट बनाती है, कंपनी की मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ क्या-क्या है, कंपनी की आर एन डी फैसिलिटीज़ क्या-क्या है, और ये सब हमें कहाँ से पता चलेगा, उनकी वेबसाइट से। कोई भी कंपनी, आप फॉर एग्जांपल किसी भी कंपनी की वेबसाइट पर जाइए, उस वेबसाइट पर आप जाकर अबाउट अस के सेक्शन में देखेंगे तो वहाँ पर आपको कंपनी के आर एन डी, कंपनी के इंफ्रास्ट्रक्चर, कंपनी के मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़, कंपनी के प्रोडक्ट, इन सब के बारे में आपको पता लगेगा। कंपनी की इंडिया में कहाँ कहाँ पर फैसिलिटीज़ हैं, कंपनी के अगर आउटसाइड इंडिया में भी कोई ब्रांच है तो उसके बारे में आपको पता लगेगा। अब इन सब से क्या होगा, आपको ये आइडिया हो जाएगा कि कंपनी क्या प्रोडक्ट बनाती है। सपोज कीजिए आप किसी फार्मास्यूटिकल आर एन डी में इंटरव्यू देने जा रहे हैं, तो आप ये देखिए कि उस फार्मास्यूटिकल कंपनी के कौन-कौन से प्रोडक्ट हैं जो मार्केट में हैं, कंपनी की फैसिलिटीज़ कहाँ-कहाँ पर है, आर एन डी में क्या इंफ्रास्ट्रक्चर है, ये सब कुछ आपको कंपनी की वेबसाइट पर रेडीमेड अवेलेबल होता है और इसे पढ़ने में आपको कोई ज़्यादा टाइम लगेगा नहीं। जब आपके सामने कंपनी होगी ऑलरेडी कि इस कंपनी में मुझे इंटरव्यू देने जाना है, तो hardly it will take one hour two hour To get all the idea about the company. ये बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि जिस कंपनी में आप इंटरव्यू देने जा रहे हो उससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी आपको पूछे जा सकते हैं, क्योंकि इंटरव्यूअर कुछ भी पूछ सकता है, तो उस कुछ भी में ये भी आजकल होता है। कई सारे ऐसे बच्चों से मेरी बात होती है जो कि पूछते हैं कि उन्हें कंपनी के बारे में भी पूछा गया कि कंपनी के प्रोडक्ट क्या-क्या हैं मार्केट में, कंपनी की फैसिलिटीज़ क्या-क्या हैं, आर एन डी फैसिलिटीज़ क्या-क्या है। ये सब क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं क्योंकि इससे इंटरव्यूअर को ये पता लगता है कि कैंडिडेट कितना अवेयर है, कितना अलर्ट है। ये सब चीज़ें मायने रखती है क्योंकि देखिए सब्जेक्ट पर कमांड हो सकता है कि तीन चार बच्चे इंटरव्यू देने जा रहे हैं, सबकी इक्वल हो, लेकिन कुछ मायनों में आपको अगर दूसरों से आगे निकलना है तो कुछ एडेड एडवांटेज आपके पास होना जरूरी है। तो ये दो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट हैं जो कि एक फ्रेशर स्टूडेंट को हमेशा ध्यान में रखने चाहिए जब भी आप किसी कंपनी में इंटरव्यू देने के लिए जाते हैं। उसके अलावा कुछ कॉमन बातें हैं जो कि हमेशा आपको ध्यान में रखनी है कि जब भी आप इंटरव्यू देने जाते हैं तो इंटरव्यू पैनल के सामने आप नर्वस नहीं होना है। जनरली क्या होता है कि जब भी हम पहली बार इंटरव्यू बोर्ड के सामने जाते हैं तो कई बार हम नर्वस हो जाते हैं। कुछ ऐसे क्वेश्चंस जिनका आंसर हमें ऑलरेडी पता होता है भूल जाते हैं। कोई आपसे पूछेगा कि चलो आप ये नेम रिएक्शन बताइए, बट हम भूल जाते हैं। ये क्यों होता है? नर्वसनेस की वजह से। तो बिल्कुल काम कंपोज रहकर अच्छे से यही सोचना है कि एक नॉर्मल मेरा जो एमएससी या बीएससी में जिस तरह से आपके वाइवा होते हैं उसी तरीके से ये भी मेरा एक वाइवा हो रहा है, ऐसा सोचकर आपको इंटरव्यू देना है। डेफिनेटली आपका सिलेक्शन होगा। आपको ये विश्वास रखना है कि सब्जेक्ट पर मेरी कमांड अच्छी है तो डेफिनेटली मैं इंटरव्यू क्रैक कर लूँगा। कई सारे बच्चों कमेंट आते हैं, सर आठ दस बार इंटरव्यू दे चुका हूँ, सिलेक्शन नहीं हो रहा है। तो जब भी ऐसी कोई स्थिति होती है तो हमें ये एनालाइज करना ज़रूरी है कि कहाँ पर कमी रह रही है। जब आपको इंटरव्यू के लिए कॉल आ रहे हैं, आप इंटरव्यू देने भी जा रहे हैं और आपका सिलेक्शन नहीं हो पा रहा है, that means कहीं ना कहीं तो कुछ ना कुछ तो कमी है। तो हमें ये फाइंड आउट करना है और उसे शॉर्ट आउट करना है। तो इस वीडियो में मैंने जो आपको टिप्स बताई है बहुत ही बेसिक टिप्स है और आप इजीली इसे फॉलो कर सकते हैं और अपना जो इंटरव्यू में सिलेक्शन होने के चांसेस को आप इंक्रीज कर सकते हैं। इसके अलावा कोई भी आपके मन में डाउट हो आप नीचे कमेंट करके पूछिएगा। Thank you for watching this video.